हाँ हाय दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज का जो टॉपिक है यूजुअली यूजुअल की तरह real estate के ऊपर है। ये मैंने लिखा है your mindset while investing in real estate. आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए जब आपने real estate में इन्वेस्टमेंट करनी है। Real estate में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, उसके ऊपर ही ये टॉपिक है। मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता चुका हूँ कि आप यदि एंड यूज़र हो तो आपकी प्रॉपर्टी में पैसा खर्चने की मंशा कुछ अलग रहेगी, और यदि आप investor हो तो उसमें आपकी मंशा या एक्सपेक्टेशन अलग हो जाएगी। एंड यूज़र में तो ज़्यादातर जो आदमी प्रॉपर्टी लेता है वो उसको रेट बढ़ने की तरफ या एप्रिसिएशन होने की तरफ उसका ज़्यादा ध्यान नहीं जाता, क्योंकि जिस आदमी ने रहने के लिए घर लेना है वो चाहे पचास लाख का हो चाहे पचास करोड़ का हो जाए, उसका रहने का पर्पस सॉल्व हो गया। जिसने दुकान लेनी है दुकान का पर्पस सॉल्व हो गया, जिसने होटल बनाना है होटल बनाने का शौक़ पूरा हो गया, और होटल में से आने वाली इनकम पर ध्यान हो सकता है उसका। रेट में एप्रिसिएशन होने पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। हाँ, यदि फिर भी इस बात में भी उनका रेट एप्रिशिएट हो जाता है तो नथिंग लाइक that, तो इस जैसी कोई बात नहीं है। पर दोस्तों, मैं ये इस वीडियो के ज़रिए ये कहना चाहता हूँ कि मेरे पास लोग आते हैं, सलाह लेते हैं और मेरे साथ बैठ के चाय पीते हैं और मेरे से पूछते हैं कि हम इन्वेस्टमेंट कहाँ करें। मैं अपने तजर्बे के हिसाब से सभी को बताता हूँ कि आप यहाँ यहाँ इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, यहाँ पर आपको ये फ़ायदा हो सकता है, यहाँ पर ये फ़ायदा हो सकता है। और मैं यहाँ तक की गारंटी देता हूँ, यदि आप मेरे कहने से इन्वेस्टमेंट कर लोगे तो मैं ये इस बात की जिम्मेवारी लेता हूँ, इसमें नुकसान नहीं होगा, फ़ायदा जितना होगा वो आपका नुकसान होगा तो मैं उसकी भरपाई कर दूँगा। इतनी ज़्यादा छोटी देने के बाद भी क्या होता है, दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद फिर पता लगता है कि उन्होंने प्रॉपर्टी कहीं और ही ले ली है और ही इन्वेस्ट कर दिया है। तो वो इन्वेस्टमेंट करने का क्या कारण है कि हमारा जो माइंड है उसमें हम अपने आप में सेट कर चुके होते हैं कि हमने इतने सर्कल से बाहर नहीं जाना, ये सर्कल है इससे बाहर नहीं जाना। जबकि मैं ये कहता हूँ कि यदि आप ये सर्कल को तोड़ के, इस सर्कल माइंड सेट सर्कल तो को तोड़ के यदि बाहर निकल जाओगे तो यहाँ पर आपको और ज़्यादा संभावनाएं नज़र आ जाएंगी।
तो होता क्या है, जो आदमी प्रॉपर्टी लेता है वो किसके पास जाता है? वो अपने जानकार के पास जाता है, अपने रिश्तेदार के पास जाएगा, अपने किसी मतलब रेफरेंस से जाएगा। दोस्तों ठीक है, वो आपका जानकार तो है, आपको उस पर बहुत ज़्यादा भरोसा है, लेकिन वो सब्जेक्ट का जानकार नहीं है। यदि वो सब्जेक्ट का जानकार नहीं है तो आपको नुकसान हो सकता है। कभी भी कोई आप में से या मैं उस वकील के पास कोई केस लेके नहीं जाते जिसको नॉलेज कम हो, किसी डॉक्टर के पास नहीं जाते जिसको नॉलेज कम हो। फिर real estate में क्यों हम इसके पास चले जाते हैं जिनके पास नॉलेज भी कम होती है, और सिर्फ इसलिए कि वो आपके जानकार होते हैं। Real estate agent का मतलब है आपका फाइनेंशियल consultant. Financial consultant का मतलब आपकी पूरी ज़िंदगी की कमाई उसने लगानी है। फाइनेंशियल consultant कौन है आपका? आपका जानकार। ना उसके पास डिग्री होगी कोई और ना उसके पास तजर्बा होगा। यदि आप अपने जानकार की बजाय सब्जेक्ट के जानकार के पास चले जाओगे तो आप हंड्रेड परसेंट उसमें आपका नुकसान नहीं हो सकता। आपके साथ फ्रॉड होने के जो चांसेस हैं वो मिनिमाइज हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। दोस्तों आपने देखना है, आपने अपना पैसा लगाना है, पूरी ज़िंदगी की कमाई लगानी है कि आपने कहाँ लगाना है। आप अपने जानकार को छोड़ को यद-, छोड़कर यदि आप सब्जेक्ट के जानकार के पास चले जाओगे, एक्सपर्ट के पास चले जाओगे, तो आपकी बचत हो सकती है, आपका पैसा ज़्यादा ग्रो कर सकता है। दोस्तों इस बात का आपने ध्यान रखना है, यदि आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो आपका जो फोकस है उसकी रिटर्न पर रहेगा कि हमें इसमें से रिटर्न कितनी मिल रही है, दो साल में, तीन साल में कितनी रिटर्न मिल रही है। यदि आप एंड यूजर हो फिर आपका रिटर्न के तरफ ध्यान नहीं, आपका पर्पस सॉल्व हो गया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो मेरे को इस तरीके से, इस वीडियो का टॉपिक लग रहा था कि मैं कई दिन से सोच रहा था कि आपके साथ शेयर किया जाए, और आज मेरे को जैसे टाइम मिला तो मैं ये वीडियो के लिए कैमरे के आगे खड़ा हो गया हूँ। और आपसे ये उम्मीद करता हूँ कि आप इस तरीके की गलती नहीं करोगे और अपना माइंड सेट है जो उसको तोड़ के, ये सर्कल है माइंड सेट का, इससे बाहर निकलोगे और जहाँ भी आपको प्रॉपर्टी में रेट बढ़ने की संभावनाएं होंगी वहाँ पर जाके इन्वेस्टमेंट करोगे। दोस्तों मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखें, अपनी नॉलेज बढ़ाते जाइए, अपनी नॉलेज बढ़ाते जाइए और आगे की मंजिल पाते जाइए। जब तक पढ़ेगा इंडिया तब तक ही बढ़ेगा इंडिया। दोस्तों आपका दोस्त, आपका हमसफ़र, आपका हमख्याल Rajwant Singh Mohali. Thank you.